ग्रेटर केलाश में जो है आज अमित कपूर जी के उपर हमला हुआ है और उनके अगर गाड़ी देखें तो दो से तीन बुलट राउंड उन पर फायर हुए हैं हमार साथ अमित कपूर जी हैं अमिजी क्या बात होगी आप कहां जा रहे थे क्या देखिए सबको पता है कि मैं काड़ा 10-12 बजेे दो में वही मीटिंग करके मैंने वहां पर लाइब पर चलाया तो वहां से लाइब से आ रहा था जब मैं ग्रेटर क्लाश में ने उन्टरीआ मुझे बेणता चालता कि मेरे पर हमला बूए शीशा मेरा टूटा नहीं फिर उनुछ जाए पर पाई जाके अकर मैं बाग में सामने उपड़ी मेरे ब हमार लेकिन मेरे स्टेइfen do लगा पस इससे जादा मैं क्या कहूं क्यों ऐसा मतलब आप लगादार जो है पेरेंट्स के वाद उठा रहे हैं बच्चों के वाद उठा रहे हैं सर यही तो प्रावलम है लास्ट एर भी आप जानते हैं करोडों अर्बॉर्वे का नुक्सान हुआ है उनका तो अब भी मैं क अब करेगी तो बटाएगी कमप्लेंट दिए कि 6 मेने पहले कि मेरे को जान का खत्रा है मेरे को मेरे पर कुछ भी हो सकता है लेकिन किसी ने मेरी नहीं कि लगाई कि सब्सक्राइब घुटे लगने के बाद मुझे लगता है 370 टूटने के बाद शायद हमारे जम्मू कश्म हो जो भी हैं जो भी यह हैं मेरी कंप्लेने लगाई जाए पहले शेमी ने पहले जो मैंने कंप्लेने लगाई थी बाई पोस्ट और अब हम यूएंड कमिशन में हूमन राइट चार एजुकेशन फैसलेटर भी हूँ जमू कश्मीर का तो इन्होंने जितने मेरे पर अरोप ल हमला हुआ है अमित कपूर जी हमार सब बात कर रहे थे इनके उपर जो है हमला हुआ है इनके मुताबिक और पुलीस ने भी मामला दर्च किया है ये ग्रेटर किलाश के इलाके की खबर है ये गाड़ी में वहां से आ रहे थे कल इनका एक परदर्शन है जो की पेरेंट्स ए आई है मैं आपको वो तस्वीर भी दिखा दूँ जो तस्वीर गाड़ी की आई है जहां पर हमला हुआ है अमित कपूर के उपर ये वो गाड़ी है जिसके उपर ये बुलेट फायर हुए है ये इनकी गाड़ी है जिसके अंदर ये आ रहे थे और ये हमला आज ठीक कुछ देर पहले जो है अमित कपूर के उपर हुआ है और फिलहाल पुलीस मामला की पूरी इन्वेस्टिगेशन करेगी और क्या मामला है लेकिन फिलहाल ये अमित कपूर का कहना था जो अभी आप सुन रहे थे देखते हैं जेके मीडिया आशीश कोली के रहा है मैं अशोग्च उत्राजी के साथ जेके मीडिया के धन्यवाद जय हिन